बिहार के 243 विधानसभा सीटों में से एक जहानाबाद विधानसभा सीट है। जहानाबाद जिले में स्थित ये विधानसभा क्षेत्र जहानाबाद लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र के अंतर्गत आता है। बता दें कि ये सीट साल उन्नीस सौ इक्यावन से ही अस्तित्व में है। इस सीट पर पहली बार साल उन्नीस सौ इक्यावन में विधानसभा के चुनाव हुए और सोशलिस्ट पार्टी के शिवभजन सिंह चुनाव जीते। इसके बाद उन्नीस सौ सत्तावन में कांग्रेस के फिदा हुसैन विधायक चुने गए। उन्नीस सौ बासठ में भी कांग्रेस को ही जीत मिली और महाबीर चौधरी विधायक बने। उन्नीस सौ सड़सठ में भी कांग्रेस का ही कब्जा रहा और एस एफ हुसैन चुनाव जीते। उन्नीस सौ उनहत्तर में एचएचडी के हरिलाल प्रसाद सिन्हा विधायक चुने गए। उन्नीस सौ बहत्तर में एनसीओ की तरफ से हरिलाल प्रसाद सिन्हा एक बार फिर से विधायक बने। उन्नीस सौ सतहत्तर में इस सीट पर जनता पार्टी को जीत मिली और रामचंद्र प्रसाद यादव विधायक चुने गए। उन्नीस सौ अस्सी में कांग्रेस यू के तारा गुप्ता विधायक बने। उन्नीस सौ पचासी में कांग्रेस की तरफ से सैयद असगर हुसैन चुनाव जीते। उन्नीस सौ नब्बे में हरिलाल प्रसाद सिन्हा निर्दलीय चुनाव लड़े और जीते। इसके बाद उन्नीस सौ पंचानवे में जनता दल के मुंद्रिका सिंह यादव ने जीत हासिल की। दो हज़ार, दो हज़ार पाँच के फरवरी और अक्टूबर में सीट पर राष्ट्रीय जनता दल का कब्जा रहा। दो हज़ार में मुनीलाल यादव तो दो हज़ार पाँच के फरवरी और अक्टूबर में सच्चिदानंद यादव चुनाव जीते। दो हज़ार दस में ये सीट जनता दल यूनाइटेड के खाते में गई और अभिराम शर्मा विधायक चुने गए। दो हज़ार पंद्रह में ये सीट एक बार फिर से राजद के पाले में गई और मुंद्रिका सिंह यादव चुनाव जीते। उनके निधन के बाद इस सीट पर दो हज़ार अठारह में हुए उपचुनाव में भी राजद को ही जीत मिली और कुमार कृष्ण मोहन उर्फ सुदय यादव चुनाव जीते। अब अगर आंकड़ों के हिसाब से बात करें तो साल दो हज़ार पंद्रह के विधानसभा चुनाव में इस सीट पर राष्ट्रीय जनता दल के मुंद्रिका सिंह यादव ने बीएलएसपी के प्रवीण कुमार को तीस हजार तीन सौ इक्कीस वोटों से हराया और विधायक चुने गए। मुंद्रिका प्रसाद यादव को कुल छिहत्तर हजार चार सौ अट्ठावन वोट मिले थे, जबकि दूसरे नंबर पर रहे प्रवीण कुमार को कुल छियालीस हजार एक सौ सैंतीस वोट मिले थे। तो वहीं तीसरे स्थान पर रहे सीपीएमएल के संतोष केशरी को कुल छह हजार सात सौ सोलह वोट मिले थे। वहीं दो हज़ार दस में हुए विधानसभा चुनाव के परिणामों पर नजर डालें तो इस सीट पर जनता दल यूनाइटेड के अभिराम शर्मा ने राजद के सच्चिदानंद यादव को आठ हजार पाँच सौ सड़सठ वोटों से हराया और विधायक चुने गए। अभिराम शर्मा को कुल पैंतीस हजार पाँच सौ आठ वोट मिले थे, जबकि दूसरे नंबर पर रहे सच्चिदानंद यादव को कुल छब्बीस हजार नौ सौ इकतालीस वोट मिले थे। तो वहीं तीसरे स्थान पर रहे कांग्रेस के रामजतन सिन्हा को कुल तेरह हजार दो सौ उनतालीस वोट मिले थे। वहीं दो हज़ार पाँच में हुए विधानसभा चुनाव के परिणामों पर नजर डालें तो इस सीट पर राष्ट्रीय जनता दल के सच्चिदानंद यादव ने जनता दल यूनाइटेड के मोहम्मद अकबर इमाम को चार हजार चार वोटों से हराया और विधायक चुने गए। सच्चिदानंद यादव को कुल अट्ठाईस वोट मिले थे, जबकि दूसरे नंबर पर रहे मोहम्मद अकबर इमाम को कुल चौबीस हज़ार दो सौ पंद्रह वोट मिले थे। तो वहीं तीसरे स्थान पर रहे लोजपा के गोपाल शर्मा को कुल ग्यारह हज़ार दो सौ तीस वोट मिले थे। पिछले तीन चुनाव परिणामों पर नजर डालें तो इस सीट पर लगातार दो बार से जनता दल यूनाइटेड का कब्जा है, जबकि 2005 के चुनाव में राजद को जीत मिली थी। ऐसे में यहाँ पर एनडीए का पलड़ा थोड़ा भारी जरूर है, लेकिन चुनाव में कुछ भी कह पाना काफी मुश्किल है, वो भी ऐसे समय में जब इस बार कई गठबंधन चुनावी मैदान में मौजूद है। Bureau report, Punjab Kesari TV.